कन्नौज में पैगंबर मुहम्मद साहब पर अमर्यादित टिप्पणी को लेकर ज्ञापन दिया गया। इत्र नगरी के उलेमा और मुस्लिम समुदाय ने राष्ट्रपति को ज्ञापन भेजकर कार्रवाई की मांग की है। इस्लामिक रिसर्च सेंटर के मौलाना जियाउल कमर मुजद्दिदी व मुस्लिम समाज के लोगों ने नूपुर शर्मा, नवीन जिंदल सहित डिबेट दिखाने वाले चैनल पर कार्रवाई की मांग की है। इनका कहना है कि इन सभी पर संगीन धाराओं में मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई की जाए। ज्ञापन देने आए उलमा बोले, देश में सांप्रदायिक माहौल बिगाड़ने की साजिश के तहत चैनल की डिबेट में प्रवक्ताओं ने अमर्यादित टिप्पणी की थी।
आज ज्ञापन दिया गया है, कौन कौन आपके साथ में था और क्या ज्ञापन में कहा गया?
आज हम लोग जो है डीएम साहब के यहाँ कलेक्ट्रेट कन्नौज पहुँचे हैं। तो हम इस सिलसिले में आए हैं कि जो आज से तकरीबन 15 दिन पहले नुपुर शर्मा और नवीन जिंदल ने जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की और उन्हें अपशब्द बके हैं, उसकी शिकायत करने हम आए। और हमने जितना भी हमारे पूरे कन्नौज, पूरा ज़िला कन्नौज के जो मुसलमानों के दिलों को तकलीफ़ पहुंची है, उसको हमने अपने प्रार्थना पत्र के अंदर दिया है। और हमारी उसके अंदर मांग ये है कि हमारे जो मुल्क का कानून है उसके हिसाब से संवैधानिक तरीके से जो हमारा मुल्क सबको बराबरी का दर्जा देता है, हमें भी उसी का साथ इंसाफ देते हुए, क्योंकि उसने जुर्म किया है, उसने एक ऐसी पर्सनालिटी जो पूरी दुनिया के लिए मोहम्मद साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लायक एहतराम है, उनकी शान में गुस्ताखी की है और वो जुर्म है जो काबिल माफ़ी भी नहीं है, इसलिए उसको सज़ा दी जाए। और हम सज़ा वो चाहते हैं जो सज़ा हमारे मुल्क का कानून चाहता है। हर मुजरिम को सज़ा देना ये कानून का हक़ बनता है और हुकूमत का फ़र्ज़ बनता है कि उस कानून को नाफिज़ करना। अगरचे वो लोग जो लोग बुराई करते हैं, वो चाहे किसी संगठन के हों, चाहे वो किसी हुकूमत के आदमी को खुद क्यों ना हो, लेकिन अगर वो बुराई फैलाते हैं, वो माहौल को ख़राब करते हैं, तो उनके ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाए और जल्द से जल्द लिया जाना चाहिए। आज मुल्क लोग सवाल कर रहे हैं कि मुल्क के अंदर ये माहौल ख़राब हो रहा है, लेकिन आज इस माहौल ख़राब में दूसरी चीज़ों पर ज़हन दे दिया गया है, लेकिन जो असल ख़राब माहौल जिसने किया है, नुपुर शर्मा और नवीन जिंदल, इन दोनों की बातों से हुआ है। अगर सही माना में कानून अपना काम कर दे तो पूरी बुराई ख़त्म हो जाएगी और सब सुकून से रहेंगे। हमारा अपना मुल्क है, हम अपने मुल्क के लिए हर वक्त तैयार हैं और इसके लिए जो भी कुर्बानी है हम अपने मुल्क के लिए देने के लिए तैयार रहते हैं।